हलो बच्चू आप सब लोग कैसे हो मुझे मालूम है आप सब लोग बहुत अच्छी तरह से पढ़ाई कर रहे हो है ना ओके बच्चो आज हम आपको रिविजन करवाएंगे ठीक है यहां देखिए क्लास वर्क और डेट लिखिए यहां देखिए डे लिखिए ठीक है यहां देखिए हिंदी रिविजन हिंदी रिविजन यहां हेडिंग है हमारा देखिए सजाकर लिखो यह हमारा हेडिंग है सजाकर लिखो सजा करा कर सजाकर लचोटाई लिखो की मातरा लिखो सजाकर लिखो इहां देखिए बच्चों हमने बहुत से शब्द दिये हुए है यहां 6 शब्द है साथ में चित्र भी देखिए यहां साइड में हमने बना लिए है लेकिन शब्द को हमने जो अक्षर है उसको इधर उधर कर दिये है ठीक है? हमने ठीक से लिखा नहीं है वो आपको ठीक से लिखना है ठीक है तो ये जंबल करके दे दिया है हमने तो इसको आप सजाकर इसलिए हेडिंग है सजाकर लिखो तो सजाकर लिखो इसको ठीक से लिखने के लिए आपको शब्दो को अच्छी तरह से याद करना होगा ठीक है ना इसका स्पेलिंग आपको अच्छी तरह से याद होना चा सलागी तो क्या होगा? गिलास गर्च में छोटी ही लास गिलास ग में छोटी ही लास गिलास नम्बर टू देखे यहां सवधी यहां देखे चित्र यहां hills है, hills में से सुरज निकल रहा है ना? पहारों में hills सूरस निकल रहे हैं तो इसको क्या बोलते हैं दीवस द छोटी इ दीवस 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 नम्मत त्री देखिए ब कीता तो ये गलत है तो ये तो सही नहीं है तो आपको सही करके लिखना है यहां देखिए किताब देखिए यहां पिक्चर देखिए किताब का है तो किताब का स्पेलिंग बोलिए क में छोटी की त आब किताब क में छोटी की त आब किताब यहां नम्मब फोर देखिए न हीर यहां चित्र देखिए किसका चित्र है हीरन का फेस का चित्र है हिरन का तो dear है यह dear बोलते हैं इंग्रिश में तो ही हा में चोटी ही राना ही रन ही राना ही रन इस तरह से आपको यहां ठीक से लिखना है नमबर 5 रि या ची रि या ची चित्र देखिये तो क्या होगा ची चचच शोटी ची अड़ा छोटी री या चीडिया चीडिया तो इसको आप सुन्दर से सजाकर लिखिये फिर देखिये, यहां देखिये, number six, he, यह प, यहां देखिये, यह पहिया है, आप देखते हो ना पहिया, बस में, कार में, है न, टंग है न, तो उहां पहिया होता है न, विल इसको विल बोलते हैं तो क्या होगा पही या पहज छोटी ही या आ पही या बच्चो आपको समझ में आया ये क्या है पहला वाला बोलो गिलास नमबर टू दिवस नमबर त्री किताब नमबर फोर हीरन नमबर फाइव चिरिया नमबर सेक्स पहीया ठीक है बच्चो आप लोग इसको ठीक तरह से लिखिए आपको समझ में आ गया ना बच्चो हाँ ठीक है इस तरह से लिखिए और जोर जोर से उच्चारन करके पढ़िए और इन शब्दो को याद कीजिए ठीक है बच्चो आज के लिए इतना ही बाइ बाइ फाइज डे थैंक यू